नमस्कार दोस्तों, आइए देखते हैं कि ये सवाल कैसे हल होगा। हमारे पास ये सवाल है five x minus two y बराबर इक्वल टू थर्टी वन एंड दूसरा समीकरण है three x plus seven y is equal to thirty six. हमको एक्स और वाई का मान निकालना है। ये अगर आपको आपको अगर ध्यान हो तो ये दो चर वाले समीकरण होते हैं, ठीक है, दो चर वाले ये समीकरण हैं और इनको हम हल करते हैं। आइए देखते हैं कि कैसे हल करते हैं। मैं एक बहुत ही आसान तरीका बताऊंगा इनको हल करने का। एक सूत्र भी है इसको हल करने के लिए, लेकिन उसके लिए आपको डिटर्मिनेंट के बारे में पढ़ना पड़ेगा, जो कि मैं और कुछ वीडियोस आगे आने वाले वीडियोस में मैं डिटर्मिनेंट के बारे में बताऊंगा। उसके बाद मैं दो चर वाले समीकरणों को हल करने के लिए जो सूत्र होता है वो बताऊंगा। फ़िलहाल इस वीडियो में मैं उस सूत्र के बारे में डिस्कस नहीं करूंगा, क्योंकि अगर मैं अभी बता दूंगा तो वो थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो जाएंगे कैसे प्रयोग करना है कैसे नहीं करना है, ठीक है। अगर आपको फिर भी चाहिए तो आप प्लीज़ कमेंट में आप मुझे बता सकते हैं कि आपको वो सूत्र चाहिए, मैं आपको दे दूंगा सूत्र वो। फ़िलहाल चलिए आइए एक आसान तरीका समझते हैं जो कि आपको आ, मतलब दो चर वाले सभी समीकरण आसानी से हल करने में आपको मदद मिलेगी। आइए देखते हैं कैसे हल करेंगे। तो हमारे पास ये दोनों समीकरण हैं, तो हम सबसे पहले क्या करेंगे कि दोनों समीकरणों को लिख लेंगे इस तरीके से, ठीक है। थोड़ा सा जगह दे देते हैं यहाँ पे, बराबर थर्टी वन। दूसरा क्या है, three x plus seven y बराबर थर्टी सिक्स, ठीक है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे हम देखेंगे ये पहला जो x वाला है, ठीक, इसके कोफिशिएंट से हम इसमें गुणा कर देंगे और इसके कोफिशिएंट से हम इसमें गुणा कर देंगे, ठीक है। मतलब कि हम तीन से इसमें गुणा कर देंगे और पाँच से इस पूरे समीकरण में गुणा कर देंगे। तो आइए गुणा कर देते हैं, यानी हम तीन से इसमें गुणा कर देंगे, इसका मतलब हुआ कि तीन गुणे कर देंगे, तीन गुणा तीन गुणा, और इसमें हम पाँच से गुणा कर देंगे, ठीक है। ठीक, इतनी बात समझ में आ गई। अभी हम क्या करेंगे कि इस वाले समीकरण से इसको हम घटा देंगे, ठीक है। उम्मीद है कि आपको समीकरणों का घटाना आता होगा। अब देखेंगे कि ये वाले दोनों कट जाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये दोनों बराबर हो गए हैं, कट जाएंगे। यहाँ पे माइनस तीन गुणे दो है, माइनस तीन गुणे दो, और फिर यहाँ पे माइनस वाई, माइनस पाँच गुणे सात, माइनस पाँच गुणे सात वाई बराबर तीन गुणे इकतीस माइनस पाँच गुणे छत्तीस। ठीक है, अब हम यहाँ पे y कॉमन ले लेंगे और y का हमको मान निकल गया। Y कॉमन ले लिया माइनस के साथ, थ्री गुणे तीन पाँच गुणे थर्टी सिक्स बटा माइनस के साथ हम इनको उतारेंगे तो तीन गुणे दो माइनस तीन गुणे दो और ये माइनस पाँच गुणे सात। ठीक, मैं सिर्फ गुणा करके नहीं लिख रहा हूँ, आपको जब मैं सूत्र बताऊँगा आगे आने वाले वीडियोस में तब आपको पता लगेगा कि बिल्कुल ये सूत्र ऐसे काम करेगा। फ़िलहाल मैं आपको एडवाइस करता हूँ, मैं आपको सलाह दूँगा कि आप ये वाला तरीका अपनाएं, हमेशा काम करेगा। सूत्र में क्या होता है कि सूत्र के लिए उपयोग करने की कुछ कंडीशंस होती हैं, अगर वो कंडीशन आप मिस कर देंगे तो सूत्र में आप फंस जाएंगे। ठीक है, तो ये हमेशा काम करेगा। आपको y का मान निकल गया। ठीक है, अब बस इसको हल करना है, इसका जो भी आ जाएगा y का मान आ जाएगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए y का मान इसको हल करने के बाद मान लीजिए कुछ आ गया, चलिए हल कर ही लेते हैं। तीन का नम तीन, तीन त्रिका नौ माइनस पाँच छक्का तीस, पाँच छक्का तीस और तीन पाँच तीन पंद्रह तीन अट्ठारह बटा माइनस छः माइनस पैंतीस, ऊपर हो जाएगा एक सौ अस्सी में नाइन्टी थ्री घटाएंगे तो आएगा सात और ये आठ, सात तीन दस नौ आठ सत्रह, सत्तासी आ जाएगा माइनस एट्टी सेवन, नीचे कितना आ जाएगा सत्ताईस या फिर उनतीस, ओ सॉरी सत्तासी, यहाँ पे आ जाएगा माइनस, ओ दोनों को जोड़ देंगे। ठीक है, ये आएगा इकतालीस, थर्टी वन होगा। हम्म ठीक है, पैंतीस पैंतालीस और इकतालीस, तो ये हमारा y का मान आ गया। इसका मतलब हो गया कि y का मान कितना आ गया एट्टी सेवन बटे फोर्टी वन। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम इन दोनों में से कोई भी इक्वेशन ले लेंगे और उसमें y का मान रख के x का मान निकाल लेंगे। ठीक है, आइए देखते हैं कैसे। मान लीजिए हम पहला वाला इक्वेशन अगर लेंगे तो पाँच x minus two y बराबर थर्टी वन। इसमें y का मान तो हम निकाल चुके हैं अभी अभी, y का मान हम इसमें रख देंगे। Y का मान रख दिया हमको एट्टी सेवन बटा फोर्टी वन बराबर थर्टी वन। X का मान निकाल लीजिए अब यहाँ पे, फाइव एक्स बराबर थर्टी वन माइनस, सॉरी ये प्लस हो जाएगा टू गुणे एट्टी सेवन बटा फोर्टी वन, और x का मान निकालने के लिए हम थर्टी वन बटे पाँच प्लस दो गुणे एट्टी सेवन इकतालीस गुणे पाँच, ये आपका x का मान आ गया। ठीक है, तो इस तरीके से हम दो चर वाले समीकरणों का हल हम निकालेंगे। ठीक है, अब आपको x का मान निकालना है, इसको आप हल कर सकते हैं। मैं इसको हल करने नहीं जा रहा हूँ, आप खुद करके देख लीजिए और जो भी उत्तर आता है मुझे आप कमेंट में बता सकते हैं कि क्या उत्तर आया है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा और मेरी तरफ से ये आप सवाल ट्राई करके देखें, two x minus four y बराबर zero and eight x plus six y बराबर टू। ठीक है, आप इसको हल करके देखें, प्रैक्टिस के लिए प्रैक्टिस करिए और जो भी उत्तर आता है मुझे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।